Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे Electricity और Magnetism के इंटर relation के बीच में, मतलब जो Electricity और जो Magnetism है वो इंटर रिलेटेड है, तो दोनों के बीच का जो relation है वो कैसा होता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग कोई मैथमेटिकल, अ, कंसेप्ट के हेल्प से कोई इक्वेशन थ्योरम नहीं ड्राइव करेंगे, हम लोग सिर्फ एक इंट्यूशन ग्रो करेंगे और कुछ एक्सपेरिमेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर हम लोग Engineering लेवल पर कंसीडर कर रहे हैं तो ये जो कॉन्सेप्ट होगा बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मगर अगर टेक्निकल लेवल पर अगर कंसीडर करेंगे तो टेक्निकल लेवल पर मे भी इसका इतना यूज़ नहीं होगा, मगर Engineering लेवल पर ये कंसीडर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Electricity और Magnetism के बीच का जो इंटर relation है वो कुछ इस तरीके का होता है। कंसिडर कर लेते हैं यह है कॉइन। अगर ये कॉइन का अगर हेड अगर Electricity है तो जो टेल होगा वो होगा Magnetism। सिमिलरली अगर कोई कॉइन है, अगर वो कॉइन का अगर टेल Electricity है तो जो हेड है वो है Magnetism। इसका मतलब अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर होगा Magnetism, अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होगा Electricity। अगर और टेक्निकल टर्म में बोलूँ, अगर कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड हो तो वहाँ पर होगी मैग्नेटिक फील्ड, और अगर कहीं मैग्नेटिक फील्ड हो तो वहाँ पर होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। ये हमें बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। कहीं अगर इलेक्ट्रिक फील्ड हो तो वहाँ पर होगी मैग्नेटिक फील्ड, और अगर कहीं मैग्नेटिक फील्ड हो तो वहाँ पर होगी इलेक्ट्रिक फील्ड। तो कॉन्सेप्ट स्टार्ट करने से पहले हम लोग थोड़ा बहुत फंडामेंटल चीज़ों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि magnetic field of lines, magnetic compass, conductor में से करंट कैसा फ्लो होता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे के कॉन्सेप्ट के बारे में हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे magnetic field of lines. Magnet क्या होता है? मैग्नेट बेसिकली एक मटेरियल होता है जो कि कोई भी सब्सटेंस को अट्रैक्ट कर सकता है और जो कि आयरन, निकल या फिर कोबाल्ट का बना हो, या फिर हम लोग बोल सकते हैं मैग्नेटिक सब्सटेंस होता है जो कि कोई भी मटेरियल को अट्रैक्ट कर सकता है जो कि आयरन, निकल या फिर कोबाल्ट के बने हो। अगर वो material magnetic field of lines के कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं तो जो मैग्नेट होगा या तो अट्रैक्शन फोर्स अप्लाई करेगा या तो रिपल्शन फोर्स अप्लाई करेगा। डिपेंड करता है कि जो मटेरियल है वो कौन सा है, जैसे कि फेरोमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक या फिर डायमैग्नेटिक। तो इसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग मैग्नेट के बारे में थोड़ा बहुत समझ लेते हैं, फिर उसके बाद आगे, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस क्या होता है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें मैग्नेट का, अगर हम लोग कंस्ट्रक्शन देखें, जो मैग्नेट होता है उसमें एक पोल होता है नॉर्थ पोल और दूसरा पोल होता है साउथ पोल। ये पोल के वजह से बनती है magnetic field of lines, start होती है नॉर्थ पोल से, एंड होती है साउथ पोल पर। अगर हम लोग देखें जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स है वो इमेजिनरी लाइन्स है, इसको हम लोग देख नहीं सकते। अगर हम लोग मैग्नेट के अंदर देखें, मैग्नेट के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स का जो डायरेक्शन होता है वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ होता है, मगर मैग्नेट के बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स का जो डायरेक्शन होता है वो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ होता है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स है वो एक क्लोज लूप के फॉर्म में, या फिर हम लोग बोल सकते हैं क्लोज पाथ के फॉर्म में, या फिर क्लोज कर्व के फॉर्म में, इसको हम लोग प्रूव कर सकते हैं with the help of Gauss's law in Magnetism, या फिर जो Magnetism का जो, या फिर जो मैग्नेट का जो फंडामेंटल जो कॉन्सेप्ट है, जैसे कि मैग्नेट को अगर हम लोग दो पार्ट में ब्रेक कर देते तो जो पोल होते वो सेपरेट नहीं किए जा सकते, मतलब जो, अ, यूनिपोल है वो एग्जिस्ट नहीं कर सकते। तो वो सब जो कॉन्सेप्ट है उसके थ्रू हम लोग समझ सकते हैं कि जो अंदर जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो डायरेक्शन होगा वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ़ होगा। मगर बाहर जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो डायरेक्शन होता है वो नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ़ होता है। तो ये मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो डायरेक्शन है हम लोग नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ़ क्यों कंसिडर करते हैं, इसके बारे में हम लोग पहला देख लेते हैं। तो इसको समझने से पहले हम लोग एक छोटे से इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका नाम होता है मैग्नेटिक कंपास। मैग्नेटिक कंपास एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि मैग्नेटिक फ़ील्ड के प्रेजेंस को इंडिकेट करता है, या फिर मैग्नेटिक फ़ील्ड अगर कहीं एग्जिस्ट कर रही हो और अगर हम लोग वहाँ पर मैग्नेटिक कंपास रखें तो जो मैग्नेटिक कंपास है वो शो करता है। तो जो मैग्नेटिक कंपास है उसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करें तो एक डिस्क होती है जो कि अंदर से हॉलो होती है और वो डिस्क के अंदर होता है एक नीडल। नीडल का जो कलर्ड पार्ट होता है वो इंडिकेट करता है नॉर्थ पोल और जो नॉन कलर्ड सेक्शन होता है वो इंडिकेट करता है साउथ पोल। अगर हम लोग ये मैग्नेटिक कंपास को मैग्नेटिक फ़ील्ड में रखते हैं तो ये जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है इसमें डिफ्लेक्शन होता है और ये जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है जब ये डिफ्लेक्ट करती है या फिर अपने एक्सिस से रोटेट करती है तो हमें इंडिकेट करती है मैग्नेटिक फ़ील्ड। तो ये जो नीडल है, ये जो नीडल है, जो कलर्ड सेक्शन और ये जो नॉन कलर्ड सेक्शन है, इसको हम लोग सेक ऑफ़ सिंप्लिसिटी के लिए या फिर कन्वीनियंस के लिए हम लोग कभी कभी Electricity और Magnetism में ये वाले सिंबल से इंडिकेट करते हैं या फिर ये जो एरो इससे इंडिकेट करते हैं। जो एरो का जो हेड है इंडिकेट करता है नॉर्थ पोल और जो टेल है वो इंडिकेट करता है साउथ पोल। तो ये है मैग्नेटिक कंपास की नीडल और ये जो एरो का जो हेड है वो इंडिकेट कर रहा है नॉर्थ पोल और जो टेल है वो इंडिकेट कर रहा है साउथ पोल। तो ये मैग्नेटिक कंपास हो गई, मैग्नेटिक कंपास का नीडल और ये जो मैग्नेटिक कंपास की नीडल का नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो अभी हम लोग देख लेते हैं जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स है वो नॉर्थ पोल से स्टार्ट होती है और साउथ पोल पर एंड होती है। और जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स होती है वो क्लोज पाथ में होती है, इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, मगर होती है ये हमें पता होना चाहिए। यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो कंसिडरेशन होता है नॉर्थ पोल से स्टार्ट होती है, साउथ पोल पर एंड होती है। या फिर जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो डायरेक्शन है, हम लोग मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो पैटर्न है उसको हम लोग कुछ इस तरीके से कंसीडर करते हैं, कुछ इस तरीके से कंसीडर करते हैं, या फिर हम लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंसीडर करते हैं। तो इसका रीज़न क्या है, मतलब जो मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स का जो पैटर्न है हम लोग कुछ इस तरीके से कंसीडर करते हैं, तो इसके पीछे का कॉज क्या है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। मैं ये सब फंडामेंटल चीज़ों के बारे में इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि आगे हम लोग ये सब चीज़ों को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये है मैग्नेट का साउथ पोल और ये है मैग्नेट का north pole, magnetic field of lines बनेगी नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ। अगर हम लोग ये मैग्नेटिक फ़ील्ड ऑफ़ लाइन्स में अगर हम लोग मैग्नेटिक कंपास रखें तो जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल होगी इसमें होगा डिफ्लेक्शन। तो हम लोग मान लेते हैं जो मैग्नेटिक कंपास है इसको हमने यहाँ पर रखा, तो जो नॉर्थ पोल होगा परमानेंट मैग्नेट का, अभी हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे या फिर कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम लोग यहाँ पर जो साउथ पोल या फिर ये जो साउथ पोल के बाजू वाला जो नॉर्थ पोल है उसको हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ ये साउथ पोल और नॉर्थ पोल कंसिडर कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें मैग्नेटिक कंपास को हमने यहाँ पर रखा तो जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल होगी वो डिफ्लेक्ट करेगी। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग देखें जो साउथ पोल है मैग्नेट का, वो ये मैग्नेट के नॉर्थ पोल को, ये मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है उसके नॉर्थ पोल को अपने तरफ करेगा अट्रैक्ट, और ये जो नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, वो ये मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है उसके साउथ पोल को अपने तरफ करेगा अट्रैक्ट, जिसके वजह से जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल होगी वो अपने आप को कुछ इस तरीके से अलाइन कर लेगी। या फिर हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं जो साउथ पोल है मैग्नेट का, वो ये मैग्नेटिक कंपास की नीडल के नॉर्थ पोल को अपने तरफ करेगा अट्रैक्ट, और ये जो नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, वो ये मैग्नेटिक कंपास के नीडल के नॉर्थ पोल को करेगा रिपेल, जिसके वजह से जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल होगी वो अपने आप को कुछ इस तरीके से अलाइन कर लेगी। अगर हम लोग ऐसे बहुत सारे मैग्नेटिक कंपास रखते हैं, अगर हम लोग ऐसे बहुत सारे मैग्नेटिक कंपास रखते हैं तो जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल का जो अलाइनमेंट होगा वो कुछ इस तरीके का होगा। तो ये नीडल का अलाइनमेंट देख के हमें ऐसा लगता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस का जो डायरेक्शन है और जो या फिर जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस का जो पैटर्न होगा वो कुछ इस तरीके का होगा कि मानो जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस है वो स्टार्ट हो रही है नॉर्थ पोल से और एंड हो रही है साउथ पोल पर। तो कुछ इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस हम लोग कंसिडर करते हैं। आगे जो प्रॉपर्टीज़ है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अगर हम लोग देखें Engineering में ये सब नहीं है, ये सब इलेवन ट्वेल्थ या फिर लोअर ग्रेड में हम लोग या फिर इलेवन ट्वेल्थ में हम लोग पढ़ लेते हैं। Engineering में ये सब एक्सप्लेन नहीं किया गया है, मगर फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इसलिए मैंने ये सब चीज़ को कंसिडर करना सही समझा। अदरवाइज़ अगर आपको इसके बारे में मालूम है तो you can skip this video. अभी हम लोग डिस्कस करेंगे Electricity के वजह से Magnetism, इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से या फिर करंट के वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैसा क्रिएट होती है। तो यहाँ से कंटिन्यू करना इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रिक करंट के वजह से मैग्नेटिक फील्ड कैसा क्रिएट होती है। तो अब तक के हमने डिस्कस किया Magnetism के बारे में। हाँ, एक और एक कॉन्सेप्ट रह गया, कंडक्टर में से करंट कैसा फ्लो होता है, तो उसके बारे में भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें मालूम है सबसे स्मॉलेस्ट जो पार्टिकल है वो है एटम। एटम से भी स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है जो कि होता है कॉक्स, मगर उसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करते। डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के हिसाब से अब तक हम लोग एटम्स पे ही डिस्कस करता है, एटम के ही बारे में डिस्कस करता है। तो एटम के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। फंडामेंटल अगर हम लोग एटम का अगर स्ट्रक्चर देखें तो जो एटम होता है, एटम का जो स्ट्रक्चर होता है, एटम के सेंटर में होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। जो न्यूट्रॉन होता है वो पॉजिटिव नेचर में होता है या फिर न्यूट्रॉन में होता है पॉजिटिव चार्ज, सॉरी प्रोटॉन में होता है positive charge, sorry sorry extremely sorry for that. जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन में होता है पॉजिटिव चार्ज, और जो न्यूट्रॉन होता है वो चार्ज चार्जलेस होता है, मतलब उसमें ना ही पॉजिटिव चार्ज होता है ना ही नेगेटिव चार्ज होता है, मतलब वो न्यूट्रल होता है। तो ये है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस में होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन में होता है पॉजिटिव चार्ज और जो न्यूट्रॉन होता है वो होता है न्यूट्रल। न्यूक्लियर एटम के न्यूक्लियस के अक्रॉस होती है वैलेंस शेल, और जो वैलेंस शेल है वैलेंस शेल में अटैच होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो वैलेंस शेल के साथ लूजली भी बाउंडेड हो सकते हैं या फिर लूजली अटैच हो सकते हैं या फिर टाइटली अटैच हो सकते हैं, डिपेंड करता है हम लोग कौन सा मटेरियल ले रहे हैं। अगर हम लोग ले रहे हैं इंसुलेटर ले रहे हैं या फिर अगर हम लोग कोई भी मटेरियल ले रहे हैं जो कि करंट को अलाउ नहीं करे, जैसे कि वुड, रबर, तो जो मटेरियल होते हैं उसमें जो इलेक्ट्रो वो मटेरियल के जो एटम होते हैं वो एटम के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वैलेंस शेल के साथ टाइटली बाउंडेड होते हैं, लूजली बाउंडेड नहीं होते। तो लूजली बाउंडेड होने की वजह से क्या होता है, या फिर अगर हम लोग कंडक्टर जैसा मटेरियल कंसीडर करें तो या फिर एल्यूमिनियम या फिर कॉपर, तो जितने भी जो मटेरियल है या मटेरियल के जो एटम है, एटम के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो कि वैलेंस शेल में होते हैं वो लूजली अटैच्ड होते हैं। तो लूजली अटैचमेंट की वजह से होता क्या, अगर जरा सी भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स अगर एक्ट करता है तो जो इलेक्ट्रॉन्स हो गए वो अपने वैलेंस शेल से फ्री हो जाएंगे और ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएंगे और ये फ्लो करने लगेंगे, और जो इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होता है उसको हम लोग बोलते हैं करंट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो या तो लूजली बाउंड हो सकते हैं या फिर टाइटली बाउंड हो सकते हैं, डिपेंड करता है हम लोग कौन सा मटेरियल ले रहे हैं। और अगर ये इलेक्ट्रॉन्स अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगर कॉन्टैक्ट में आ जाते हैं तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हो गए वो वैलेंस शेल से फ्री हो जाएंगे और फ्लो करने लगेंगे। और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कैसा क्रिएट होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से क्रिएट होता है। तो अभी हम लोग देखते हैं कंडक्टर में करंट कैसा फ्लो होता है। तो यहाँ पे हमने कंसीडर किया कंडक्टर, कंडक्टर के अक्रॉस हमने प्रोवाइड किया पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस के वजह से बनेगी इलेक्ट्रिक फील्ड। यहाँ पर हमने अब भी डिस्कस किया कि इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से बनता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से बनता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। जैसे कि हमने डिस्कस किया था मैग्नेटिक फील्ड के वजह से बनता है magnetic force, magnetic field is the responsible parameter for the magnetic force. Similarly here we can consider electric field is the responsible thing for the electrostatic force. अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ना हो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नहीं बनेगा। तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया कंडक्टर, कंडक्टर के अक्रॉस हमने प्रोवाइड किया पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से बनेगी इलेक्ट्रिक फील्ड। कंडक्टर का जो ये वाला जो एंड होगा हायर पोटेंशियल पे होगा, ये वाला एंड लोअर पोटेंशियल पे होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्रिएट होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा ये कंडक्टर के जो एटम है, एटम के जो इलेक्ट्रॉन्स है उस पर एक्ट करेगा, जिसके वजह से जो इलेक्ट्रॉन्स हो गए वैलेंस शेल से फ्री हो जाएंगे और वो जो इलेक्ट्रॉन्स हो गए वो फ्री करने, फ्री, तो मूव करने लगेंगे कंडक्टर में, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जब वो इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल से फ्री हो जाएंगे वो फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएंगे और ये कंडक्टर में फ्लो करने लगेंगे, और वो जो इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो है उसी को ही हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक करंट। तो कुछ इस तरीके से जो करंट है कंडक्टर में फ्लो होता है। अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं करंट के फ्लो के वजह से मैग्नेटिक फील्ड, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जब करंट फ्लो होता है तो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है। तो ये जो जैसे कि हमने डिस्कस किया था अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर Magnetism होगा। तो इसको ये जो प्रूफ किया था पहली बार, इसको एक डेनिश फिजिसिस्ट और केमिस्ट ने प्रूफ किया था 1820 में, जिनका नाम था हांस क्रिस्टियन ऑर्स्टेड। इन्होंने ये प्रूफ किया था। एक्चुअली जो इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो एक्सपेरिमेंट हमें ये बताता है कि अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर होता है Magnetism। फिर उसके बाद एक साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम था माइकल फैराडे, 29 अगस्त 1831 को उन्होंने ये प्रूव किया था अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होती है Electricity।
तो सबसे पहले हम लोग ये क्रिस्टियन ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो जो एक्सपेरिमेंट इन्होंने जो किया था वो एक वो एक कोइंसिडेंस के वजह से बेसिकली 1820 के टाइम जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो कॉन्सेप्ट था वो नहीं आया था, तभी जो इलेक्ट्रिक करंट का जो बेसिक सोर्स था वो था डीसी बैटरी। डीसी बैटरी के थ्रू करंट को फ्लो कराया जाता था कंडक्टर में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का कॉन्सेप्ट नहीं आया था। तो उन्होंने अपनी लेबोरेटरी में कंडक्टर में से करंट फ्लो करवा रहे थे और उसके कंडक्टर के जस्ट बाजू रखा था मैग्नेटिक कंपास। और मैग्नेटिक कंपास इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि मैंने बोला थोड़े टाइम पहले, वो अगर मैग्नेटिक फील्ड अगर कहीं एग्जिस्ट कर रही हो तो जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है वो डिफ्लेक्ट करती है। तो जस्ट बाजू वो कंडक्टर के जस्ट बाजू रखा था मैग्नेटिक कंपास और उन्होंने गलती से देख लिया कि जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है वो डिफ्लेक्ट कर रही है, कोइंसिडेंटली या फिर कोइंसिडेंस था, इत्तेफाक था, उन्होंने देख लिया कि जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है वो अपनी एक्सिस से डिफ्लेक्ट कर रही है करंट के फ्लो के वजह से। मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है वो डिफ्लेक्ट कर रही है जब ये कंडक्टर में से करंट फ्लो फ्लो हो रहा था तो। तो उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया, वो एक्सपेरिमेंट में उन्होंने लिया एक कंडक्टर, वो कंडक्टर को उन्होंने कनेक्ट किया डीसी बैटरी के साथ और वो बैटरी के साथ कनेक्ट किया सीरीज में रेसिस्टर। रेसिस्टर से जो करंट की जो वैल्यू है उसको वेरी कर सकते हैं, हमें मालूम है रेसिस्टर क्या होता है, आगे डिस्कस करेंगे करंट Electricity में पूरा रेसिस्टर के बारे में डिटेल एनालिसिस। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, उन्होंने एक कंडक्टर लिया था और कंडक्टर क्या कंडक्टर के साथ कनेक्ट किया था पोटेंशियल डिफरेंस, और वो कंडक्टर के अक्रॉस उन्होंने रख दिया था मैग्नेटिक कंपास। तो जब ये कंडक्टर में से करंट फ्लो हो रहा था और ये जो वेरिएबल रेसिस्टर के थ्रू वो करंट की वैल्यू को एडजस्ट कर रहे थे, तो जैसे ही करंट फ्लो हो रहा था कंडक्टर में से, तो जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल थी वो अपनी पोजीशन से डिफ्लेक्ट कर रही थी और एक पर्टिकुलर लिमिट के बाद जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल थी वो अपने आप को कुछ इस डायरेक्शन में या फिर इस पोजीशन में अलाइन कर ली। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल का जो अलाइनमेंट है वो इंडिकेट करता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स है वो कैसी है। यहाँ पर हमने डिस्कस किया था, जैसे कि मैंने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया था, ये जो मैग्नेटिक कंपास की नीडल का जो अलाइनमेंट है वो इंडिकेट करता है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल का जो अलाइनमेंट है वो इंडिकेट कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स, और ऐसा लग रहा है कि जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स है वो क्लोज लूप में या फिर क्लोज पाथ के फॉर्म में या फिर क्लोज कर्व के फॉर्म में। और हमने पहले ही डिस्कस किया था कि जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइन्स होती है वो क्लोज पाथ के फॉर्म में होती है या फिर हम लोग बोल सकते हैं क्लोज लूप के फॉर्म में होती है। तो यहाँ पर ये कम्प्लीटली प्रूव होता है कि अगर करंट फ्लो हो रहा हो तो करंट के फ्लो के वजह से बनती है मैग्नेटिक फील्ड, या फिर अगर कहीं Electricity एग्जिस्ट कर रही हो तो वहाँ पर एग्जिस्ट करेगा Magnetism. तो तब से हम लोग ये कंसीडर करते हुए अगर कहीं करंट फ्लो हो रहा हो तो अक्रॉस करंट के फ्लो के वजह से बनती है मैग्नेटिक फील्ड, या फिर अगर कहीं Electricity एग्जिस्ट कर रही हो तो वहाँ पर Magnetism भी एग्जिस्ट करता है। और ये जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है इसको हम लोग फाइंड आउट कैसा कर सकते हैं, इसको फाइंड आउट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं राइट हैंड ग्रिप रूल।
तो राइट हैंड ग्रिप रूल के हिसाब से हमें जो हमारा जो थंब होता है हमें उसे अलाइन करना होता है करंट के फ्लो के डायरेक्शन में। जो कर्ल्ड फिंगर होती है वो इंडिकेट करती है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। फॉर एग्जांपल ये है कंडक्टर, इसमें से करंट फ्लो हो रहा है तो जो थंब होगा हम लोग उसको अलाइन करेंगे करंट के फ्लो के डायरेक्शन में। करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो थंब को हम लोग कुछ इस तरीके से अलाइन करेंगे, तो जो कर्ल्ड फिंगर होगी वो इंडिकेट करेगी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें राइट हैंड साइड पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन अंदर की तरफ होगा और लेफ्ट हैंड साइड पे जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो बाहर की तरफ होगा। इसको हम लोग राइट हैंड ग्रिप रूल या फिर थंब रूल भी बोलते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर Magnetism एग्जिस्ट करता है या फिर करंट के फ्लो के वजह से बनती है मैग्नेटिक फील्ड। और ये मैग्नेटिक फील्ड क्यों बनती है करंट के फ्लो के वजह से, आगे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड के वजह से बनता है इलेक्ट्रिक करंट या फिर अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होती है Electricity. यहाँ पर हमने डिस्कस किया था अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर होता है Magnetism. अभी हम लोग डिस्कस करेंगे अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होती है Electricity. तो इसको डिस्कवर, इसको, इसको एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू प्रूव किया गया था। एक ब्रिटिश साइंटिस्ट थे जिनका नाम था माइकल फैराडे, 29 अगस्त 1831 को इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था या फिर हम लोग बोल सकते हैं इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था। और वो जो एक्सपेरिमेंट का जो कंक्लूजन था वो ये निकल के आया था कि अगर कहीं चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड है या फिर अगर कंडक्टर को अगर हम लोग मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रख के मूव करते हैं तो जो कंडक्टर है उसमें इंड्यूस होता है करंट या फिर वो कंडक्टर में इंड्यूस होता है ईएमएफ। या फिर अगर कंडक्टर को मूव नहीं कर सकते और अगर मैग्नेटिक फील्ड में अगर मोशन हो रहा हो तो भी वो कंडक्टर में इंड्यूस होगा करंट। मतलब या तो मैग्नेटिक फील्ड में मोशन होना चाहिए या फिर कंडक्टर में मोशन होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो जो कंडक्टर होगा उसमें इंड्यूस होता है करंट या फिर वो कंडक्टर में इंड्यूस होता है ईएमएफ। तो ये जो लॉ है या फिर ये जो एक्सपेरिमेंट का जो कंक्लूजन है इसको हम लोग जानते हैं Faraday law of electromagnetic induction. तो जो माइकल फैराडे थे उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या किया था, मैग्नेट लिया था उन्होंने, नॉर्थ पोल वाला मैग्नेट और दूसरा साउथ पोल वाला मैग्नेट। मैग्नेट की वजह से बन रही थी मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस और जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस का जो डायरेक्शन था वो राइट लेफ्ट से राइट की तरफ था। ऑब्वियसली नॉर्थ पोल से स्टार्ट हो रहा था, साउथ पोल पर एंड। और वो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस के बीच में वो कंडक्टर को कर रहे थे मूव। जब वो कंडक्टर को रोटेट कर रहे थे तो ये जो कंडक्टर है इसमें इंड्यूस हुआ था करंट। करंट क्यों इंड्यूस हुआ था हमें मालूम है, कोई भी कंडक्टर में करंट इसलिए इंड्यूस होता है कि जब वो कंडक्टर के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड एक्ट करती है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्ट करता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से वो कंडक्टर में इंड्यूस होता है करंट। और यहाँ पर हमने डिस्कस किया था इनिशियली Electricity और Magnetism के बीच का इंटर relation कुछ ऐसा है, कहीं अगर Electricity हो तो वहाँ पर होगी Magnetism और अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होगी Electricity. तो जब ये मैग्नेटिक फील्ड के बीच में कंडक्टर को रोटेट कर रहे थे तो मैग्नेटिक फील्ड में आ रहा था वेरिएशन या फिर हम लोग बोल रहे थे चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रही थी। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड है या फिर जो टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है वो इलेक्ट्रिक करंट क्रिएट कर सकती है।
तो ये चेंजिंग मैग्नेटिक फ़ील्ड के साथ या फिर ये जो मैग्नेटिक फ़ील्ड में जो वेरिएशन हो रहा था, इसके साथ एसोसिएट थी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और वो जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड के साथ परपेंडिकुलर होती है, ये आगे हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में डिस्कस करेंगे। तो जब ये कंडक्टर को मूव कर रहे थे मैग्नेटिक फ़ील्ड में तो मैग्नेटिक फ़ील्ड में आ रहा था चेंज या फिर मैग्नेटिक फ़ील्ड में मोशन क्रिएट हो रहा था, जिसके वजह से मैग्नेटिक फ़ील्ड के साथ जो एसोसिएटेड जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड थी, वो electric field electrostatic force create करी थी ये कंडक्टर के, ये कंडक्टर के जो एटम है उसके ऊपर, और वो जो एटम के जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो फ्री हो गए थे और ये कंडक्टर में फ्लो होने लगे थे। तो कुछ इस तरीके से ये जो कंडक्टर है इसमें इंड्यूस हुआ था करंट। तो यहाँ पर ये कम्प्लीटली प्रूव होता है कि अगर कहीं मैग्नेटिक फ़ील्ड हो तो वहाँ पर होती है इलेक्ट्रिक फ़ील्ड, या फिर अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होगी Electricity. तो ये जो लॉ है इसको हम लोग बोलते हैं Faraday law of electromagnetic induction. ये जो जितने भी जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स हैं उनको ये लॉ के बारे में बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि जो बिजली जो बनती है या फिर जो Electricity जो बनती है जनरेटर या फिर जो अल्टरनेटर, जितने भी जो इलेक्ट्रिकल मशीन है उसका जो फंडामेंटल जो प्रिंसिपल है वो यही है Faraday law of electromagnetic induction. यहाँ तक कि जो ट्रांसफार्मर का भी जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो Faraday law of electromagnetic induction ही है। अगर इसका स्टेटमेंट देखें तो स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से होगा, when if there is a changing magnetic field and if the conductor is place in that magnetic field then EMF will induce in it, और if the conductor is rotate in between magnetic field then electromotive force will induce inside that conductor. यहाँ पर एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है डीसी मोटर और जो डीसी जनरेटर है, डीसी जनरेटर का तो principle Faraday law of electromagnetic induction ही है, मगर जो डीसी मोटर का जो प्रिंसिपल है वो अलग है। डीसी जनरेटर का जो प्रिंसिपल है Faraday law of electromagnetic induction, whenever current carrying conductor, sorry, जो Faraday law of electromagnetic induction का प्रिंसिपल हमें ये बोलता है, when the electrical conductor is move in between electric magnetic field, constant electric field, simple words में बोल रहा हूँ, then there will be the induction of current inside that electrical conductor. यह है डीसी जनरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल, या फिर कोई भी जनरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, when electrical conductor is move in between magnetic field then current will induce inside that conductor, और या फिर बोल सकते हैं electromotive force will induce inside that conductor. तो ये डीसी जनरेटर का वर्किंग प्रिंसिपल है। मगर जो डीसी मोटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो लॉरेंस प्रिंसिपल है, लॉरेंस फोर्स है। लॉरेंस फोर्स हमें क्या बोलता है, अगर कंडक्टर है करंट फ्लो हो रहा है और अगर उसको हम लोग मैग्नेटिक फील्ड में रखें तो कंडक्टर पे लगता है फोर्स। और फैराडे लॉ हमें क्या बोलता है, अगर कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रख के मूव करते हैं तो कंडक्टर में इंड्यूस होता है करंट। तो ये जो दो डिफरेंस है वो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट करता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स के ब्रेन में, मेरे भी ब्रेन में किया था और अल्टीमेटली मैंने कॉन्सेप्ट को क्लियर किया। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कम्प्लीटली डिस्कस किया कि अगर Electricity, अगर यहाँ पर हमने डिस्कस किया पहले ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट में, अगर कहीं Electricity हो तो वहाँ पर होता है Magnetism. फैराडे लॉ में हमने डिस्कस किया अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होती है Electricity.
अभी 1862 के टाइम एक स्कॉटिश फिजिसिस्ट थे, प्रोनाउंसिएशन मेरा थोड़ा रॉन्ग हो रहा होगा, जिनका नाम था James Clerk Maxwell, Clerk Maxwell. इन्होंने चार इक्वेशंस दिए थे और ये जो इक्वेशंस है, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक या फिर हम लोग बोल सकते हैं Magnetism, इलेक्ट्रोस्टैटिक और जो Magnetism के जो कोर कॉन्सेप्ट है उसको कंसिडर करते हुए जो इक्वेशन है मैथमेटिकली ड्राइव किए गए थे, जिसको ड्राइव किया था जेम्स क्लार्क मैक्सवेल ने, जो कि थे स्कॉटिश फिजिसिस्ट, स्कॉटिश फिजिस-, फिजिसिस्ट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है और ये जो इक्वेशन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का फाउंडेशन है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जितनी भी चीज़ हमने अब तक के डिस्कस की Electricity के वजह से बनता है Magnetism, या फिर अगर कहीं Magnetism हो तो वहाँ पर होती है Electricity. तो ये जो चार इक्वेशन है, ये चार इक्वेशन वो पूरे कॉन्सेप्ट को मैथमेटिकली प्रूव करते और ये जो इक्वेशन है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का बेस है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का फाउंडेशन है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में एक स्टडी है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म एक स्टडी है जिसमें कॉन्सेप्ट होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है वही एक रिस्पॉन्सिबल क्वांटिटी, या फिर हम लोग बोल सकते हैं वही एक रिस्पॉन्सिबल पैरामीटर्स, पैरामीटर है जिसके वजह से आज हम लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। जैसे कि जो वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम है, for example you and your friend can communicate with each other irrespective of distances where you are and where your friend is, just with the help of the electromagnetic wave. Electromagnetic wave के थ्रू आज हम लोग एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, या फिर जितने भी जो वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम है that is just possible just because of electromagnetic wave. If there were no electromagnetic wave then we wouldn't be using wireless communication system today. For example wireless communication system क्या होता है, जैसे कि ब्लूटूथ हो गया या फिर वाईफाई हो गया या फिर मोबाइल फ़ोन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी जो वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वजह से पॉसिबल हो पाए। और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में पढ़ते हैं, और जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का जो फाउंडेशन है वो ये है मैक्सवेल के चार इक्वेशंस। और ये जो मैक्सवेल के जो चार इक्वेशंस है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और जो Magnetism के जो कोर कॉन्सेप्ट है उसको कंसिडर करते हुए, और जो Electricity और जो Magnetism है दोनों के इंटर रिलेशन को कंसिडर करते हुए मैथमेटिकली किए गए हैं प्रूव। तो कुछ इस तरीके से Electricity और Magnetism इंटर रिलेटेड है, दोनों के बीच का रिलेशन है। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में। जब हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में स्टडी करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में डिस्कस करेंगे, तभी हम लोग ये इक्वेशंस के बारे में पढ़ रहे होंगे जो कि मैक्सवेल ने दिए थे। तो कुछ इस तरीके से Electricity और Magnetism एक दूसरे के साथ होते हैं इंटर रिलेटेड।